नमस्कार दोस्तों, हेलो एवरीवन, UPPSC geography की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में। इससे पहले भी वीडियोस बन चुकी हैं जिसमें हम लोगों ने गंगा नदी के बारे में बात करी थी और गंगा नदी में जो जो ट्रिब्यूटरीज जाके मिल रही हैं, जो गंगा नदी की सहायक नदियां हैं, इन सब के बारे में भी बात कर चुके हैं। तो अगर वो आप लोगों ने वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार वो भी देख लीजिएगा, लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है। और इस वीडियो में तो हम लोग ब्रह्मपुत्र के बारे में ही बात करेंगे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है तुषार मेहरा और आप देख रहे हैं GS Chakravyuh. तो सबसे पहले जो एक चीज जाननी है वो तो ये है कि ब्रह्मपुत्र निकल कहाँ से रही है, इसका ओरिजिन कहाँ से है। तो ये है आपका चेमा युंदुंग ग्लेशियर से। कहाँ से? चेमा युंदुंग ग्लेशियर से। नाम सुन के वीडियो मत बंद करना, आप ही से कह रहे वीडियो ना बंद करना, यही यहीं से निकलती है। नाम हल्का सा टफ है, अभी यहीं याद हो जाएगा, ठीक है। चेमा युंदुंग ग्लेशियर से, ये हिंदी में भी लिखा हुआ है चेमा युंदुंग ग्लेशियर, ठीक। आता कहाँ पे? ये है आपका कैलाश रेंज में, कैलाश जो श्रेणी है वहां पे पड़ता है ग्लेशियर। अब कैलाश रेंज जो है तिब्बत में आती है और कैलाश रेंज में ही जो हिंदू धर्म में सबसे इंपॉर्टेंट जगह है कैलाश पर्वत, वो कैलाश रेंज में ही पड़ता है, ठीक है। हम लोग के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और ये मानसरोवर जो लेक है, मानसरोवर झील, उसके पास भी है। अब ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन कैसा बन जाएगा, बोल देगा ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकल रही है, या तो ऑप्शन में चेमा युंदुंग ग्लेशियर होगा, ग्लेशियर को हिंदी में हिमनद भी बोलते हैं, या अगर मान लो चेमा युंदुंग नहीं हुआ तो कैलाश रेंज होगी, कैलाश रेंज नहीं हुआ तो मानसरोवर आपका झील होगी। तो इन तीनों में से जो भी दिखे उसको टिक करना है, ठीक है। तीनों एक साथ नहीं आएंगे ऑप्शंस में, ऐसा कंफ्यूज नहीं करा जाएगा आपको, फिर तो क्वेश्चन जो है गलत हो जाएगा। तो ब्रह्मपुत्र नदी ओरिजिन हमें समझ में आ गया। एक बार मैप में भी देख लो तो देखो जो ये वाला आपको रीजन दिख रहा है ना, ये पूरा रीजन है तिब्बत, ठीक है, तिब्बत है, चाइना ने कब्जाया हुआ है इसे, ठीक। और ये जो आपको नदी दिख रही होगी ना, ये वाली नदी, देखिए ये इसी पे ऊपर मार्क करता हूँ चल रहा हूँ, ये जो नदी दिख रही है ना, ये है आपकी कौन सी, ब्रह्मपुत्र। अभी इसका नाम सांगपो है, क्या? सांगपो। अभी आगे नोट्स में है, फिर से ना परेशान हो, ठीक है। ये आपका सांगपो, ठीक। और एक तो परेशान मत हुआ करो, जब भी पढ़ाई करो या वीडियो देखो तो थोड़ा रिफ्रेश मोड में आके देखो, मतलब कि हाँ हम ठीक है जिंदा हैं, ऐसा नहीं कि यार ये क्या वीडियो चल रही है, फिर ऐसे पेपर भी नहीं निकलता। खेलते कूदते रहो, मौज मस्ती करते रहो, अपना छह घंटे पढ़ाई करो, पेपर किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे होगे निकल जाएगा, ठीक। सोचो कि चौबीस घंटे में हम लोग छब्बीस घंटे पढ़ लें तो नहीं निकलेगा, ठीक। कुछ लोग चौबीस घंटे में सोचते हैं कि यार चौबीस घंटे क्यों दे दिए, हम लोग को तो तीस घंटे होने चाहिए दिन में। वो एक दिन का मोटिवेशन आ जाता है ना कि तीस घंटे होने चाहिए एक दिन में, तब मैं जाके अभी पेपर निकाल लूँ। तो ऐसा नहीं करना है, छः घंटा पढ़ना है लेकिन डेली पढ़ना है, पेपर आराम से निकले, और बाकी टाइम जो है अपना मौज मस्ती करते रहो, ठीक।
तो ये आपको देखिए ब्रह्मपुत्र नदी मैंने आपको बता दी, ये निकल रही है। अब देखिए नदी क्या जाए तो सीधी जाती है, यहाँ पर आके क्या हो रहा है, इस जगह पे आके आपको दिख रहा होगा, इस जगह पे आके जो ब्रह्मपुत्र नदी ने एकदम टर्न ले लिया, बहुत बड़ा टर्न लिया ये देखिए ये बहुत बड़ा टर्न ले लिया। क्यों ले लिया? क्योंकि यहाँ पे एक पहाड़ है, कौन सा? नामचा बरवा, नामचा बरवा, ये भी आगे नोट्स में लिखा होगा, ठीक। तो यहाँ पे आके टर्न ले लेता है। अब जो ब्रह्मपुत्र नदी है ये सबसे ज्यादा कहाँ? चाइना में बहती है, ठीक, फिर इंडिया में एंटर करती है, फिर बांग्लादेश में। तो टोटल तीन देशों में है। कौन कौन सा हो गया आपके? चाइना हो गया आपका, फिर आपके इंडिया में आती है और फिर आपके बांग्लादेश में भी जाएगी, ठीक। ये आपको जाते हुए दिखेगी बांग्लादेश में भी, आगे बात करते हैं। तो आगे अब देखते हैं, अब तिब्बत में इसको किस नाम से जाना जाता है? अभी मैंने आपको बताया तिब्बत में इसका जो नाम है वो है सांगपो, सांगपो, ठीक है, सांगपो नाम से जाना जाता है। इसका मतलब क्या है? प्योरीफायर। हिंदी में प्योरीफायर का मतलब क्या हो गया? शोधक। प्योरीफायर क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि सीधा ग्लेशियर से निकल के आ रही, पहाड़ों से, हिमनद से निकल के आ रही हो, वहां पे कोई ऐसा इंडस्ट्री उद्योग वगैरह तो है नहीं कि जो नाले बने होंगे जो नदी में जाके उसमें पानी, गंदा पानी गिरेगा, तो इसलिए एकदम पवित्र नदी होती है, एकदम प्योर होती है, इसलिए प्योरीफायर बोला जाता है, ठीक। अब इसकी एक सहायक नदी भी है जो इससे दाएं तट से आके राइट बैंक से आके मिलती है, उसका नाम क्या है? रांग, रांगो सांगपो। क्या नाम है? रांगो सांगपो, ठीक है। तो एक कंसेप्ट जो मैंने आपको पिछली क्लास में समझाया था, एक बार फिर से समझ लीजिए। मान लीजिए कोई नदी ऐसे जा रही है इस डायरेक्शन में, इसमें आके कोई एक नदी ये मिल जा रही, इस नदी का नाम बोल दीजिए ए है, ये मिल गई बी, ये आके इसमें मिल गई सी। तो ये जो बी और सी है ना, ये एक ही क्या हो गई, सहायक नदियां हो गई, ट्रिब्यूटरी हो गई, इंग्लिश में ट्रिब्यूटरी बोला जाता है। और इसका डायरेक्शन देखिए ये है, तो जो ये वाला डायरेक्शन हुआ ना, जो ये वाली दिशा हुई, ये हो गया आपका राइट बैंक, दायां तट, ठीक। और जो ये वाला हो गया, ये हो गया आपका लेफ्ट बैंक, डायरेक्शन के हिसाब से। पिछली वीडियोस में समझा चुके हैं, पिछली फिर एक बार फिर से समझ लीजिए, कुछ लोग नए होंगे। और फिर अगर ऐसे जा रही है आपकी कोई रिवर, तो ये वाला जो हो गया ये राइट हो गया और ये हो गया आपका लेफ्ट, ठीक है, डायरेक्ट उसके रिवर के डायरेक्शन के हिसाब से होता है। तो इसकी आपकी ब्रह्मपुत्र की एक राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है जो दाएं किनारे से सहायक नदी है, उसका नाम क्या है? रांगो सांगपो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद में मैंने भी आपको बताया कि ये आती है, फिर नामचा बरवा जो है, नामचा बरवा आपको ये जो पहाड़ है इधर नामचा बरवा, नामचा बरवा सॉरी नामचा बरवा, ठीक है, यहाँ से आके टर्न ले लेती है और यहाँ पे बनाती है गॉर्ज, गॉर्ज बनाती है। गॉर्ज का मतलब होता है गहरी घाटी, ठीक है। बहुत फेमस क्वेश्चन, क्योंकि आपसे यूपीपीसीएस भी पूछ सकता हो, बाकी एग्जाम भी पूछ सकते हैं यूपीपीएससी के, कि कौन सी रिवर जो है वो नामचा बरवा पे गॉर्ज बनाती है। गॉर्ज का मतलब क्या होता है? गहरी घाटी, मतलब दोनों इधर भी पहाड़ इधर भी पहाड़ और बीच में क्या नदी बहती हुई जा रही है, ठीक है, ये होता है नाम गॉर्ज आपका। इसकी फोटो देखिए होगी, मैं लेके आया हूँ, तो ये आपको दिखेगा नामचा बरवा पहाड़, यहाँ से टर्न लेती हुई जा रही है, तो आपको ये पहाड़ दिख गया, ये पहाड़ दिख गया, बीच में जो है नदी बह रही है, इसको बोला जाता है गॉर्ज या गहरी घाटी। ये तो बात रही इधर। अब उसके बाद में जब ये नामचा बरवा से आगे निकलती है, कौन सी? ब्रह्मपुत्र, अभी मैंने आपको बताया, देखिए मान लीजिए ये नदी आ रही है फिर ये ऐसे टर्न ले लिया इसने, तो यहाँ पे तो इसका नाम क्या है, सांगपो है। अभी ब्रह्मपुत्र नाम नहीं पड़ा है, हम लोग ब्रह्मपुत्र बोल रहे हैं ना, अभी ब्रह्मपुत्र नाम पड़ा नहीं है, ये है सांगपो। और फिर जब नामचा बरवा से आगे निकलती है ये नदी तो इसका नाम हो जाता है सियांग या दिहांग, ठीक है। दोनों नाम आप बोल सकते हो, या तो सियांग बोल सकते हो या दिहांग बोल सकते हो। क्या क्या नाम हो जाता है, सियांग, सियांग भी बोल सकते हो या दिहांग। एग्जाम आपसे जो आयोग है वो कंफ्यूज करने के लिए कोई एक नाम ले लेगा, तो दोनों आप लोग को याद रखना है, ठीक है। अब ये सियांग या दिहांग निकली, अब आगे क्या हो रहा है, एक ये मैप भी है तो आप लोग देखेंगे इधर जो है टर्न ले लिया, इधर है नामचा बरवा, ठीक। अब आगे क्या है, भारत में इसके बाद में एंटर करेगी, देखिए फिर से मैप देख लीजिए, ये आई नदी, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है, अब इंडिया में एंटर कर रही है, और नामचा बरवा के बाद ही इसका नाम क्या है, सिहांग या दिहांग दोनों पड़ जाता है। अब जब भारत में एंटर करी, भारत में कहाँ एंटर करती है, करती है अरुणाचल प्रदेश में, ठीक, क्योंकि ये जो आपको दिख रहा है ना, तो ये आपको कौन सा दिख रहा होगा, अरुणाचल प्रदेश ही दिख रहा होगा। और अरुणाचल प्रदेश में भी एक जगह है जिसका नाम है सादिया, क्या नाम है, सादिया टाउन, ठीक है, सादिया, सादिया के वेस्ट में, मतलब मान लो ऐसे आ रही है और ये हो गया आपका सादिया, मान लीजिए ये हो गया सादिया, तो इधर है सादिया के वेस्ट में, पश्चिम में पड़ रहा है, ठीक है, ये जगह आपका। तो ये बात समझ में आ गई। अब उसके बाद में क्या होता है, जैसे ये नदी जो है आपकी इंडिया में एंटर हुई, अभी इसका नाम क्या है, अभी इसका नाम मैंने आपको बताया क्या है, सिहांग नाम है, ठीक है। आपका एक बार फिर से नाम जान लीजिए, क्या नाम है, सियांग या धियांग, ठीक। अब इसमें आके दो और नदियां आके मिलेंगी, कहां से मिलेंगी, इसके लेफ्ट बैंक से आके मिलेंगी, क्योंकि अब तो डायरेक्शन जो है वो बदल गया, अब ये हो गया, पहले लेफ्ट वाला ये था, अब लेफ्ट वाला हो जाएगा ये, देखिए इधर आ गई, टर्न हो गई। तो यहाँ पे दो नदियां और मिलती हैं, एक मिलेगी आपकी दिबांग और एक मिलेगी आपकी लोहित। कौन सी, दिबांग और लोहित, ठीक है, कौन सी, दिबांग और लोहित। फिर से बार बार बोलो याद हो जाओ। दिबांग का भी एक दूसरा नाम दे दिया गया सिकांग, ठीक है, तो नाम याद रखने हैं आपको। तो ये इस मैप में आपको दिखेगा, ये देखिए, ये आई आपकी कौन सी, सियांग आई, तो मैंने आपको बताया सियांग कौन सी, वही सांगपो जो है, सियांग नदी आई। और यहाँ पे आके एक नदी आके और मिल जा रही है, इसका नाम क्या है, दिबांग, ये एक सहायक नदी आके मिली। और एक नदी आके और मिली, ये मिली, ये इसका नाम क्या है, लोहित। तो ये सियांग जो मेन नदी आ रही है आपकी सांगपो, ठीक है, फिर ये आपकी आके एक नदी और मिली दिबांग, और ये नदी एक आके और मिली, इसका नाम है लोहित, ठीक। और जब ये तीनों मिल गई ना, तीनों मिल गई तो इतना सारा पानी हो गया। उसके बाद में जो मेन नदी जाएगी ना आगे, उसके बाद में जो आपको मेन नदी दिख रही होगी उसका नाम पड़ जाएगा ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। तो ये है कहानी पूरी, फिर नाम हो गया ब्रह्मपुत्रा, फिर इंडिया में ब्रह्मपुत्रा। और आप ये देखिए कितना सारा ये लोग पानी लेके आई हैं। पहले जो नदी का आपको वॉल्यूम दिख रही होगी ना पानी की, वो हल्का हल्का ब्लू है, फिर देखिए एकदम से जब तीनों नदियां मिल गई ना तो देखिए कितना बड़ा ब्लू दिख रहा है मैप के हिसाब से, तो वो नदी जो है बहुत बड़ी हो जाती है, बहुत विशाल हो जाती है, ठीक है, लार्ज हो जाती है रिवर। तो ये चीज़ हमें समझ में आ गई। एक बार फिर से समझ लीजिए, जिन लोगों को नहीं समझ में आए तो वीडियो बैक कर लीजिएगा, मैं शॉर्ट में फिर से समझा दे रहा हूँ।
सांगपो नाम से आई, फिर नामचा बरवा से आगे निकला आपकी सांगपो नदी, तो इसका नाम क्या हो जाता है, सियांग हो जाता है या दियांग, ठीक है, सियांग या दियांग। फिर इसमें दो नदियां और आके मिलती हैं जो इसकी क्या है, सहायक नदी है। कौन सी, दिबांग है या दूसरा नाम सिकांग या लोहित। दिबांग और लोहित आके मिलती है। जब दिबांग और लोहित आके मिल जाती है किसमें, सियांग में, जो सांगपो थी, फिर जो मेन नदी बनती है ना उसका नाम पड़ जाता है ब्रह्मपुत्र, फिर उसको हम लोग ब्रह्मपुत्र बुलाते हैं, ठीक है। तो ये तो थी आपकी कहानी इंडिया में। अब ये नदी जो है आगे भी जाएगी, ठीक है, अब ये नदी आगे भी जाएगी और फिर ये कहाँ एंटर करेगी, फिर ये एंटर करेगी आपके बांग्लादेश में। देखिए ये नदी जो है आपके अब आगे जा रही है और फिर जाएगी बांग्लादेश में एंटर करेगी। तो जो बांग्लादेश वाली कहानी है ना, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। और अभी रुको रुको रुको, इंडिया में भी इसमें और सहायक नदियां आके मिलेंगी और ट्रिब्यूटरीज आके ब्रह्मपुत्र में मिलेंगी, ठीक है। ये मैप एक बार फिर से निकाल देना, इंपॉर्टेंट हो गया। ये आपको दिख रही होगी ब्रह्मपुत्र नदी। अब इसमें देखिए आपको और जो है सहायक नदियां आती हुई दिख रही होंगी। सारी नहीं याद रखनी, सब याद नहीं रखनी, जो जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वही बताऊंगा। इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। और फिर बांग्लादेश में भी एंटर होगी, इसके बारे में भी नेक्स्ट वीडियो में ही बात कर लेंगे सब कुछ। क्योंकि जब बांग्लादेश में ये एंटर होगी ब्रह्मपुत्र नदी, तो वहां पे जाके गंगा से मिलेगी। गंगा की मैंने आपको एक बताया था, एक शाखा जो है, एक ट्रिब्यूटरी, जिसका नाम पद्मा पड़ जाता है। अच्छे से समझा दिया था पिछली वीडियो में, देख लीजिएगा। तो ये पद्मा से जाके ब्रह्मपुत्र मिलेगी। देखिए ये ब्रह्मपुत्र आ रही है, यहाँ पे आई गंगा की एक शाखा पद्मा, और जाके ये दोनों आपस में मिली, ठीक है। और फिर भी इनका नाम जो है चेंज हो जाएगा, तो ये नेक्स्ट क्लास में ही समझेंगे, ठीक है। तो ये थी आपकी ये वीडियो। और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पिछले साल जो प्रश्न है, हम लोग वो भी देखते हैं थोड़े बहुत, तो वो भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, पूरी दोनों वीडियो के जो ब्रह्मपुत्र का है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो भैया मेरे भाइयों और बहनों। और अगर पसंद आ रही हो वीडियो तो अपने दोस्तों को भी शेयर करो, चैनल नया है, ठीक है, तो दोस्त और लोग जानेंगे। यूट्यूब में नहीं दिखता है नए लोगों को, जो नया चैनल होता है ना वो ज़्यादा आप क्या कहते हैं, ज़्यादा ऑडियंस तक नहीं पहुंच पाता। तो आप लोग भी शेयर कर सकते हो, अपने Telegram Group में शेयर करिए, ठीक है। तो यहीं पे मैं वीडियो भी खत्म करता हूँ। नमस्कार।